हेलो फ्रेंड्स, आप सबको फिर से स्वागत है आज की इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बताएंगे कि किसी भी train ka location kaise pata karen कि वो train अभी कहाँ पे है, लेट चल रहा है या फिर ऑन टाइम चल रहा है, ये सब चीज़ पता कैसे करें। दोस्तों एक क्लिक में पता कर सकते हैं। इसका पूरा प्रोसेस समझाने वाले हैं मोबाइल की स्क्रीन पे ले जाके, ताकि आप भी प्रोसेस समझ सके और ख़ुद अपने मोबाइल से जिस भी train का चाहते हैं उस train ka location पता कर सके और ये भी पता कर सके कि वो लेट चल रहा है या फिर ऑन टाइम चल रहा है और जहाँ पे आपको पहुँचना है वहाँ पे train कब पहुँचेगा या फिर आपको train पकड़ना है तो वहाँ पे train कब आएगा, ये सारा डिटेल्स आप एक क्लिक में चेक कर सकते हैं खुद अपने मोबाइल से। तो दोस्तों पूरा डिटेल में समझने के लिए वीडियो को प्लीज़ पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट जरूर करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आगे का वीडियो लेके आए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और आप हमसे instagram पर जुड़ना चाहते हैं तो instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा या फिर उसका यूजर आईडी है रोहित सिंह टेक्निकल। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों किसी भी train ka location track करने के लिए सबसे पहले आना है प्ले स्टोर पे और प्ले स्टोर पे आने के बाद यहाँ पे सर्च करना है Where is my train. दोस्तों ये एप्लीकेशन का नाम है। इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद ओपन वाले बटन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसमें आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, जो सिलेक्ट करना चाहे हिंदी या फिर इंग्लिश। उसके बाद सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों सबमिट वाले बटन पे क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। दोस्तों इस एप्लीकेशन में बहुत सारा फीचर दिया हुआ है, एक एक करके एक्सप्लेन करते हैं। दोस्तों सबसे ऊपर में जो है फ्रॉम स्टेशन टू स्टेशन, उसकी मदद से आप ये दो स्टेशन के बीच के train को जान सकते हैं। जैसे आप जानना चाहते हैं कि अभी दिल्ली से पटना कौन-कौन सी train चल रहा है, तो वो दो स्टेशन की मदद से आप जान सकते हैं। चलिए एक करके दिखा देते हैं। तो हमको जानना है कि पटना और दिल्ली के बीच में कौन सी train चल रही है, तो ऊपर में पटना जंक्शन डालेंगे और नीचे में डालेंगे न्यू दिल्ली। दोस्तों उसके बाद फाइंड वाले बटन पे क्लिक करेंगे, फाइंड ट्रेन्स पे। तो जितना भी train पटना और दिल्ली के बीच में चल रही है वो सारा के सारा लिस्ट यहाँ पे सामने आ चुका है। दोस्तों आप इन सारे train ka location track कर सकते हैं, ये कौन-कौन दिन चलता है ये पता कर सकते हैं, कौन टाइम पे चल रहा है, कौन से प्लेटफॉर्म पे है, डिले चल रहा है या फिर ऑन टाइम चल रहा है, ये सारा डिटेल्स आप चेक कर सकते हैं। तो एक एक करके बताते हैं इसको कैसे चेक करना है। तो दोस्तों जो भी लिस्ट सामने आया है इसमें train का नाम लिख रहा है, सबसे ऊपर में सरंजीवी सुपरफास्ट स्पेशल train है। इस train का नंबर दिया हुआ है zero two three nine one. Train का नंबर पता चल गया और टाइमिंग पता चल गया कि दस बज के तीस मिनट सुबह में ए एम में ये पटना जंक्शन आती है और चार बज के चालीस मिनट सुबह में ये न्यू दिल्ली पहुंचा देती है। और ये train रेगुलर चलती है सप्ताह में सातों दिन। दूसरा train है पूर्वा सुपरफास्ट स्पेशल train, जिसका train नंबर है zero two three zero three.
जो कि चार बज के पाँच पी एम पे शाम को आती है पटना और छः बज के सुबह में पहुंच जाती है दिल्ली। ये train रेगुलर नहीं है, डेली नहीं है, मंडे ट्यूसडे और फिर फ्राइडे सैटरडे, सप्ताह में चार ही दिन है। तो दोस्तों अब चलते हैं train को ट्रैक करते हैं कि वो train कहाँ पे है, ऑन टाइम चल रहा है या फिर लेट चल रहा है, और इसका स्टॉपेज कहाँ कहाँ है और ये कहाँ से कहाँ तक चलती है, ये चीज़ पता करते हैं। तो चलिए दूसरा वाले train पे क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। आप जिस भी train का देखना चाहते हैं उस पर क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। तो दोस्तों जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस सामने आ जाएगा। तो दोस्तों ये train चलती है चितरंजन से और स्क्रॉल करके नीचे आना है तो पता चल जाएगा न्यू दिल्ली। चितरंजन से न्यू दिल्ली तक ये train चलती है, जिसमें आप इसका Live Location check करना चाहेंगे तो ये रिफ्रेश का बटन है नीचे में, उस पर आपको क्लिक करना है तो ये पता देगा अराइव्ड जोरनाव, ये कोई छोटा स्टेशन है वहाँ पे ये पहुँचा है। जोरनाव ये कोई छोटा स्टेशन है। नेक्स्ट स्टॉपेज है इसका मधुपुर जंक्शन। दोस्तों ये पता चल गया, ये तो ग्राफ से ही पता चल जा रहा है। दोस्तों अब पता करना है कि train ऑन टाइम चल रहा है या फिर लेट चल रहा है। उसके लिए नीचे train का नाम लिखा हुआ है पूर्वा सुपरफास्ट स्पेशल train, उस पर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों देखिए रेड कलर में लिखा हुआ आ रहा है delayed by 44 minutes at Jornao. Jornao station पे अभी पहुंची है, वहाँ पे 44 मिनट लेट पहुंची है। तो दोस्तों 44 मिनट अभी लेट चल रही है train. नेक्स्ट स्टॉपेज है इसका मधुपुर जंक्शन, पटना पहुंचेगी ये चार बज के छः मिनट शाम को पीएम में, और अभी इसको सफ़र करना है दो सौ उनसठ किलोमीटर सफ़र करेगी तब जाके ये पटना पहुंचेगी। तो दोस्तों ये पूरा डिटेल सामने आ चुका है। इसको आप अपने दोस्तों को शेयर करना चाहते हैं तो नीचे में शेयर वाला बटन है, उस पर आपको क्लिक करना है। व्हाट्सएप पे भेजना चाहते हैं या फिर फेसबुक, टेलीग्राम जहाँ पे भेजना चाहते हैं वहाँ से ये सब शेयर का ऑप्शन आ चुका है, उस पर क्लिक करके आप इसको भेज सकते हैं। तो दोस्तों अब आते हैं यहाँ पे। दोस्तों ये बता रहा है जितना भी स्टेशन हाईलाइटेड है ये सब स्टेशन है कि इस पे ये रुकेगा, स्टॉपेज है, ये सब हाईलाइटेड इसीलिए है कि ये सब इसका स्टॉपेज है। और दोस्तों जो भी स्टॉपेज नहीं है उसके बीच में आप जानना चाहते हैं कि इस दो स्टॉपेज के बीच में कौन कौन सा स्टेशन आता है, उस पर आपको क्लिक करना है। बीच में लाइन पे क्लिक करेंगे तो उसका बीच में जितना छोटा छोटा स्टेशन आता है वो सारा निकल के सामने आ जाएगा। बंद करने के लिए फिर से लाइन पे क्लिक करेंगे, बंद हो जाएगा। दोस्तों इसी तरीके से आप जो दो बीच के स्टेशन पे क्लिक करेंगे लाइन पे आ जाएगा छोटा छोटा स्टेशन। नाम बंद करना चाहते हैं फिर से क्लिक कीजिए, बंद हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से अपने train के बारे में पूरा डिटेल पता कर सकते हैं कि ये train का नंबर क्या है, कौन दिन चलता है, ऑन टाइम चल रहा है या फिर लेट चल रहा है, अभी है कहाँ पे, नेक्स्ट स्टॉपेज कौन सा है, कब तक दिल्ली पहुँचेगी, कब तक पटना पहुँचेगी, ये सारा डिटेल आप एक क्लिक में चेक कर पाएंगे इस तरीके से। दोस्तों आप खुद से चेक कीजिए, जिस भी train का चेक करना चाहते हैं, नंबर आपको नहीं पता है तो train को सर्च कर लीजिए, आ जाएगा आराम से। कोई दिक्कत होता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। ऐसे ही वीडियो फ्यूचर में भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। और किसी अगले टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।